है यह लो एंड वेलकम दोस्तों कैसे हो आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे हेल्धी होंगे और खुश भी होंगे अपनी जिंदीकी में यहीं उमीद करता हूं आप सबसे तो आज की अनलिशिस सुरू करते हैं आज की आनलिशिस में पहले बताना चाहूं कि मेरा व्य है और उस बुलिश व्यू होने के काफी सारे रीजन्स हैं जो कि मैं जरूर डिसकस करूंगा आपके साथ अगर आपको लगे अगर लगता है मतलब आपकी सोच से कहीं न कहीं मेरी सोच मैच करती है लाइक सोच इन दा सेंस जो प्रेडिक्शन है स्पेशलिस की बात करूंग देफिनेटली वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना हमारे सब्सक्राइबर बहुत थोड़े है भी भी हमें बढ़ाने हैं और साथ मिलके आगे बढ़ना है चलो सुरू करते हैं आज की अनलेसिस आज की अनलेसिस में अगर देखोगे तो मैं weekly analysis कर रहा हूँ because today is Sunday, तो सबसे पहले मैं एक चीज आपको interesting बताना चाहूँगा, कि देखो हमारी market ने पहले अच्छा का सा move दिखाया था, उसके बाद एक hold लिया था, hold के बाद market ने slowly and steadily continue किया था, यहां से फिर एक rally जरूर आई टी, इस time पर मैंने यह देखोगे, तो मैंने weekly chart खोला हुआ इस जरूर ध्यान रखना, उस rally के बाद ही क्या हुआ था, हमें एक higher low, last higher low structure मिली थी, sorry higher high structure मिली थी, उसके बाद हमें एक higher low structure मिली थी, उसके बाद से हमें नया trend मिलना शुरू हो गया था, that was lower high, यहां पर हमें lower high मिला, then lower low, lower high, यहां पर double bottom के बाद, एक move upside में हमें weekly basis पर देखने को मिला था, but again यहां से भी हमें correction देखने को मिली, और उसके बाद, यहां अब slowly and steadily market लग रहा है, कि उपर की side जाने वाली है, अब मैंने थोड़ी ही देर पहले बोला था, कि मेरा view bullish है, तो चलो पहले bullish view के reasons हम यहां पर जान लेते हैं, क्या क्या reasons अगर आपको वो reasons समझ में आई, अगर लगे कि हाँ वो reasons हो सकते हैं, तो definitely इस मेरी research को या फिर कह सकते हैं, इस मेहनत को लाइक देना जरूर बनेगा, ठीक है, चलो बताता हूँ, क्यों क्यों मैं क्यों मैं बोले सूँ, सबसे पहला reason दे, चार्ट structure ही देख लेते हैं, यहां पर एक major support थी, जो पहले एक major resistance का का काम कर रही थी, यहां पर और यहां पर अगर आप देखोगे, resistance का काम की दी, उसके बाद breakout आया था, slowly and steadily market ने अच्छा खासा, लगबग 18,700 के ऊपर तक का एक move दिखाए था, वहां से हमें correction देखने को मिला, lower high, lower low structure हमें देखने को मिली थी, तो अभी हमें recent में ही एक lower low structure तो मिल गई है, lower low structure तो हमें recent में मिल गई है, बट एक proper swing वाली, proper swing जैसे ये, कि ये swing and ये swing, क्योंकि ये channel में चल रहा है न, तो अब लगबग ये swing और ये swing, एक swing इसलिए मैं कहा रहा हूँ, कि ये swing तो बनता ही है, तो अब हमें lower high वाली structure मिलना बाकी है, तो इसलिए पहला reason जो मेरा बनता है, कि market slowly and steadily 17,500 के round जानी चाहिए, market in the sense nifty 17,500 के round जरूर जाना चाहिए, इसलिए पहला मेरा reason ये है, ये बोलने का according to the price action, कि यहाँ पे lower high structure बनना जरूरी है, तभी हमारा पूरा trend एक पूरा होता है, यानि हमारी एक channel जो यहाँ पे बन रहा है न, जो मैंने channel बनाए, downside में support, and upside में मैंने resistance बनाई है, तो तभी हमारा ये पूरा channel बनेगा, ठीक है, तो पहला reason देखो मेरा ये है, अब दूसरा reason मैंने यहाँ पे फिर RSI पे चेक किया, ठीक है, अब RSI को देखोगे, तो यहाँ पे एक interesting चीज क्या देखने को मिल दी है, कि जब हम उपर से correct हो रहे थे, ठीक है, यहाँ पे पहले देखोगे, कि यहाँ पे एक high बना था, यहाँ पे एक high बना था, तो इस high पे नया RSI high नहीं गया था, उसी की वज़े से RSI ने पहले indicate कर दिया था, कि एक जब है downfall आ सकते हैं, उसके बाद देखोगे तो continuous downfall आ रहे है, continuous downfall आ रहे है, continuous downfall आ रहे हैं, बट एक चीज नोट करने वाली होगे, यह वाला लो और next वाला लो, ठीक है यहाँ पे हमें RSI के अंदर बहुत ज़्यादा difference जो है, नहीं देखने को मिल रहा, in fact जो upside का RSI देखोगे, जो इस low के बाद जब यह ऊपर जाने लगा था, तब का RSI हमारा था लगबग 47 पे, बट अभी जो RSI है, वो RSI है, 44 पे, यानि पहले हमारा RSI कितने पे था, पहले 46 पे था, और जो अब RSI है, वो भी 46 पे है, बट एक चीज देखोगे कि यह हाई कितना हाई था, इस दिन की closing, इस दिन की closing, इस week की closing देखोगे, तो down है, यानि इतने down होने पे, क्या हमें RSI के अंदर एक divergence नहीं देखने को मिल रहे हैं यहाँ पे, तो second reason है मेरा, bullish होने का, वो RSI divergence है, यहाँ पे मुझे कहीं न कहीं, RSI divergence भी देखने को मिल रहे हैं, जो कि मेरा second reason है, price action का coding, lower high, lower low structure का coding, एक lower high structure बनना भी बाकिए है, दूसरा, तीसरा reason, दो reason हो गए, RSI हो गया, तीसरा reason पे आ जाते हैं, तीसरा reason क्या है यहाँ पे, तीसरा reason यह है, कि जो यह major support है, इससे यहाँ से, यहाँ से इसने एक bounce back दिखाया है, और वो जब भी एक major support से bounce back आता है, वो हमेशा जैसे इस bounce back को ही देख लो, जब यहाँ से bounce back आया था, यह major support थी, तो कितना strong bounce back आया था, तो इसलिए मैं बोल रहा हैं कि, जब भी एक major support से bounce back आता है, तो वो काफी strong bounce back होता है, तो तीसरा reason मेरा यह भी है, यह support के बाद एक upside दिखा रहा है, तो यहाँ पर हमें तीन reason मिल गए, ठीक है, price action और चार्ट के coding, अब मैं चोथे reason पर आजाता हूँ कि, मैं bullish क्यों हूँ, देखो market कहीं भी जा सकती है, बट अपनी prediction पर क्या-क्या fact involved हो रहे हैं, क्या-क्या चीज़ें, अपनी side में उनको calculate करना बहुत ज़रूरी होता है, अब मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ कुछ important चीज़ें, US dollar oil देखोगे, तो लगबग 130 से correct हुआ है, जो लगबग 30% correct हो चुका है, अपने high से, अपने high से लगबग, जो है कच्चा तेल है, वो 30% correct हो चुका है, यानि अब inflation, वो 30% collect हुआ है, और जो हमारे commodity sector है, वो भी अच्छा खासा correct हो चुका है, वो भी कम से कम बेश से 30% correct हो चुका है, अब metal sector correct हुआ है, crude oil correct हुआ है, inflation high था, उसकी वज़े से correct हुआ है, अब वो correct हो चुका है, तो chances है, inflation भी धीरे-धीरे, slow and steadily, और हो चकते है, थोड़ा fastly, जो है, अब control में आईगे, और inflation down होगी, तो चोथा मेरा reason क्या है, कि inflation down आने के chances, चोथा, inflation down आने के chances, अभी हमें ज़्यादा लग रहे हैं, क्योंकि, तब चांचीज होते हैं, हमें uptrend मिलने के, ठीक है, और जब इंडिया विक्स हाई होता है, यानि fear हाई है, और fear जब हाई होता है, तो market कभी भी upside में sustain नहीं कर पाती, तो एक पांचवा reason ये भी है, कि इंडिया विक्स अभी मुझे यहाँ पर अच्छा कासा डाउन लग रहे हैं, तो मैं यहाँ पर मानता हूं कि, अब हमें एक upside देखने को मिलने चाहिए, ठीक है, अब 5 reason हो गए, अब weekly basis का चार्ट हम देख लिए, चलो अब daily basis पर चल रहते हैं, 5 reason हो गए हैं सिर्फ weekly basis पर, तो यहाँ पर अगर देखोगे एक चीज, यहाँ पर देखो, अब यहाँ पर देखोगे बीच में यहाँ पर कुछ न्यूज आई थी, कुछ-कुछ बैड न्यूज आई थी, उन बैड न्यूज पर भी market ने correction नहीं दिखाया, यानि एक low ज़रूर बनाया, बट उसके बाद market ने अभाव बनाया हर बाद, यहाँ पर जब यह correct हो रही है, तो कुछ ना कुछ बैड नूज आरती, लाइक fed की meeting होई, यारग वाली meeting होई, तो उनकी वाज़े से यहाँ पर correction ज़रूर देखने को मिल रहा था, बट उसके बाद भी market ने उतना correction नहीं दिखाया, जितना दिखाना चाहिए था, और वहीं अगर आरली चार्ट पर देखोगे, तो यहाँ पर हमें एक purely क्या देखने को मिल रहा है, क्या एक w pattern हमें नहीं देखने को मिल रहा है, यहां पर हमें एक w pattern on the basis of 30 minute chart देखने को मिल रहा है, तो 30 minute chart पर एक pattern और हमें मिल गया है, तो अब हमारे पास 6 reason हो गया, अब 6 reason मेरे ख्याल से कम नहीं है, यह predict करने की market जो by बलिज जाने जी है, नहीं है न तो इसलिए मैं कहता हूं कि मार्केट में बुलेशन मार्केट के ऊपर इस यह नहीं कहे रहा हूं कि कल कोई मार्केट खूब भाग जाएगे मैं ऐसा नहीं और सब्सक्राइब कर दिछाए क्या अजी ज्याए कि स्लोली एंड स्टेडली हमें मार्केट Kita यहां पर, अब हमें जाने को देखने के मिले, देखने को मिले, बट अब जरूर जाएगी market, यह मेरी weekly analysis है, तो अब मैं weekly week होंदा, वीक मैं bullish मार्केट, purely, मैंने एक, एक reason बता दिया, अब बताओ क्या आपको reason सही ही लग रहे हैं, अगर आप ए reason सही ही लग रहे हैं, तो तो वीडियो को like करना जरूर बनता है ठीक है बाकि market कहां जाएगी कहां नहीं जाएगी वो तो market ही बताती है ऑगे बट हमारा काम है कि data collect करके उन डेटा को analysis करके हमारी prediction आने चाहिए बाकि market अपने आप ही चलती है अपने हिसाब से वी कांट अगे क्या हम मार्केट में हम क्योंकि हम कि यानि रिटेल इन्वेस्टर स्पेसली वो जो है ज्यादा कुछ नहीं कर सकते बड़े लोगों के हात हमें वह मार्केट को इदर गुमा सकते हैं तो यह पांच छे रीजन लगवग शाथ रीजन हो गया इस साथ रीजन है कि में मार्केट पे बुलिश हो तो क्या अब हमें कल ही खरीद देना चाहिए सब कुछ नहीं तो मैं बोलूँगा कि एक बार इस पैटरन को ब्रेक आउट होने दो इस पैटरन को ब्रेक आउट होने दो उसके ऊपर सस्टेन करने दो फिर मैं कहता हूँ कि मार्केट को थोड़ा सा हम स्विंग ट्रेडिंग के लिए बुलिश लेके चलेंगे क्योंकि मेरा मानना है इस पैटरन के ब्रेक होते ही ज्यादा नहीं बट लगबग एक दू दिन के अंदर ही जेड़ दो प्रसेंट मार्केट अराम से अपसाइड दिखा सकती है अराम से ठीक है हो सकता है कलको गैप ओपनिंग ही मिल जाए यह भी हो सकता है कुछ भी हो सकता है बट अगर बड़ा गैप मिले तब हम बाई नहीं करेंगे क्योंकि जो लोग सोट है वो डेफिनेटल अपनी पोजिशन कट करें करेंगे तो एक बार मार्केट में करेक्शन हमें देखने को मिल चकता है हां थोड़ा से स्टेन करने के बाद दोबार ब्रेक आउट देते हैं डेफिनिटली वी विल फॉर स्विंग ट्रेडिंग इन दा मार्केट चलो अब बैंक निफ्टी की बात कर लेगे बैंक आप डाउन यहां पर जाद देखने को मिलता है अब अभी रिसेंट में देखोगे तो बैंक निफ्टी ने जो यह कुछ वीक पहले ही एक लो बनाया तो उस वीक को ब्रेक निकिया जबकि यहां दो बार लो बनाने की कोशिश कर चुका है और वहीं पर देखोगे किस ने अ अगर यहां पर थोड़ा सा होल्ट तो होई गया अगर वीकली बेसिच पे केंडल हमें स्ट्रॉंग ली क्लोजिंग मिल जाती है अप साइड के उपर तो मैं मानता हूं बैंक निफ्टी बहुत अच्छा रिटरन दे सकता है ठीक है कुछ सिनेरियो जो पिछले अभी पिछल अगर वो रिजल्स अच्छे आते हैं डेफिनेटली हमें अच्छा खासा अप मूव बैंक निफ्टी के अंदर देखने को मिल सकता है तो हम स्विंग ट्रेडिंग के लिए अप मूव हम अपना त्यार कर सकते हैं बैंक निफ्टी के अंदर यानि बुलिश विव बनाके चल सकते हैं बट क्योंकि इसलिए रिस्क अपना मैनेज करके चलना है अगर आप बैंक निफ्टी में ट्रेड करना चाहते हो तो यह कुछ मुझे फैक्ट्स लगे यह कुछ मुझे रिजन्स लगे जो मुझे लगा कि जरूर सेयर करने चाहिए थे इसलिए मैंने सेयर देखिए वीकली बेसिस पर करेक्शन आ चुका है तो मैं मानता हूं और सोरे डेली चार्ट पर देखेंगे तो यहां पर अब आप साइड जाने लिए चार्ट लिए और कुछ अधर फैक्टर लिए है तीक है डेटा मैं ज्यादे नहीं कर रहा हूं कर रहा हूं कर देखोगे डेटा बेरिस होता है सुबह आप ऑप ऑपनिंग मिल जाती है तो इसलिए डेटा पर फ्योर्ली रिलाई नहीं करेंगे हां लाइव मार्केट क अपने ट्रेडिंग को अपने ट्रेट को एक्जीक्यूट करेंगे आपको अच्छे लगी होगी तो देखो वीडियो को लाईक जरूर करना पनता है तो सबस्कुराइब करोगे तो धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे हम भी तो मैं आपसे रिक्वेस्ट जरूर करूगा कि चैन कर लो तो अभी नेक्स्ट वीडियो जो आजी आ जाएगी वह स्विंग ट्रेडिंग कुछ स्टोक्स मैंने चूज गी हो हैं उनकी आने वाले क्योंकि एक ही वीडियो में बहुत ज्यादा लंबा हो जाता है चलिए मैंने दो वीडियो बनाने पड़ रही है तो नेक्स्ट वी मैंने चलिए हैं नेक्स्ट वीडियो गे अंदर मैं नेम इस संधीत वीयर प्रम सिंफरीन जैहिंद